आज आप मेरे साथ हिंदी व्याकरण के अंतर्गत एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रकरण पढ़ रहे हैं, जिसका की नाम है विराम चिन्ह। बच्चों, ये जो प्रकरण है यह आपके परीक्षा की दृष्टि से तो महत्वपूर्ण है ही, साथ में यह व्यवहारिक जीवन में भी हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर हम विराम चिन्हों का सही ढंग से प्रयोग नहीं करते हैं तो हम बहुत सारी गलतियां कर बैठते हैं, हमारे अर्थ का अनर्थ हो जाता है। बच्चों, यह विराम चिन्ह है। आज आप मेरे साथ विराम चिन्ह पढ़ेंगे। बच्चों, मैं विराम चिन्ह आपको पढ़ाना शुरू करूं उससे पहले मैं आपके लिए एक चित्र लेकर आई हूं। आपको इस चित्र को ध्यान से देखना है। बच्चों, आपको पीछे एक चित्र दिख रहा होगा। इस चित्र में क्या है? यह चित्र एक बगीचे का दृश्य है। यहाँ पर माली बाबा है और दो व्यक्ति हैं जो कि आपस में बातचीत कर रहे हैं। क्या बातचीत कर रहे हैं? इसमें जो प्रथम व्यक्ति है वह क्या पूछ रहा है? अरे यहाँ पेड़ पौधे क्यों सूख गए, क्या पानी नहीं आता? यानी जो पहला व्यक्ति है यह माली बाबा से पूछ रहा है कि यहाँ पर पेड़ पौधे क्यों सूख गए, क्या पानी नहीं आता? तो माली बाबा क्या कहते हैं? नहीं आता है, यानी यहाँ पानी नहीं आता है। तो ये जो दूसरा व्यक्ति है यह क्या कह रहा है? नहीं आता है, यानी कि यहाँ पर पानी आता है। बच्चों, यहीं से हमारे विराम चिन्ह शुरू हो गए। विराम का अर्थ है रुकना। भाषा के लिखित और मौखिक रूप में यदि विराम न लिया जाए तो अर्थ का अनर्थ हो सकता है। बच्चों, हो भी जाता है। आप देखिए, एक उदाहरण है, एक लाइन देखिए, रोको मत जाने दो। आपके सामने ये जो वाक्य है इस पर मैंने कुछ भी नहीं लगाया है, लेकिन यहाँ पर अगर मैं अल्प विराम लगा देती हूँ रोको के बाद में, तो हमारे इस वाक्य का क्या अर्थ हो जाता है कि कोई व्यक्ति जा रहा है, उसे रोको मत जाने दो, यानी उसे आप रोकिए, उसे मत जाने दीजिए। लेकिन मैं इस अल्प विराम को यहाँ से हटाकर यहाँ लगा देती हूँ, रोको मत जाने दो, तो क्या हो जाता है इसका अर्थ? रोको मत, उसे रोको मत, जो जा रहा है उसको रोको मत, उसको जाने दो। बच्चों, यह हमारे अर्थ का अनर्थ भी हो जाता है। जैसे मान लीजिए कि मुझे किससे रोकना है, तो मैं उसके लिए अगर यहाँ पर अल्प विराम लगाती हूँ तो इस वाक्य का अर्थ क्या हो जाता है? रोको मत जाने दो, यानी उसे रोको मत, उसे जाने दो, जबकि मुझे उसे रोकना है। बच्चों, इस तरह से यहाँ पर अर्थ का अनर्थ हो जाता है अगर हम विराम चिन्हों का सही ढंग से प्रयोग नहीं करते हैं। फिर देखिए, हिंदी भाषा में लिखते समय विश्राम रुकने की प्रक्रिया को स्पष्ट करने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है उन्हें विराम चिन्ह कहा जाता है। तो बच्चों, विराम चिन्ह की क्या परिभाषा हुई कि हिंदी भाषा में लिखते समय विश्राम या रुकने की प्रक्रिया को स्पष्ट करने के लिए हम जिन चिन्हों का प्रयोग करते हैं वे हमारे विराम चिन्ह होते हैं। बच्चों, अब हम विराम चिन्हों का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले है हमारा पूर्ण विराम, जो कि एक खड़ी पाई के जैसा होता है। पूर्ण अर्थात पूरा और विराम का अर्थ है रुकना। अर्थात बातचीत के दौरान अथवा लिखते समय जब हमारा वाक्य पूरा हो जाता है और हम रुक जाते हैं, वहाँ पूर्ण विराम लगता है। यानी कि जहाँ पर हमारा वाक्य ख़त्म हो जाता है, जहाँ पर हम रुक जाते हैं, वहाँ हम पूर्ण विराम लगाते हैं और इसका चिन्ह ध्यान दीजिए एक खड़ी पाई के जैसा होता है। उदाहरण देखिए, आजकल की पढ़ाई बहुत कठिन हो गई है। बच्चों, यहाँ पर पूर्ण विराम लगा हुआ है क्योंकि हमारा जो वाक्य है वह यहाँ पर समाप्त हो गया है। फिर देखिए, बारिश बहुत तेज़ हो रही है। बच्चों, यहाँ पर भी हमारा वाक्य पूरा हो गया है, इसलिए हमने यहाँ पर पूर्ण विराम लगा दिया। फिर देखिए, अप्पू ने एल्बम छुपा दिया। बच्चों, यहाँ पर भी हमारा पूर्ण विराम लगा हुआ है। क्यों लगा हुआ है? क्योंकि हमारा वाक्य यहाँ पर समाप्त हो गया। बच्चों, अब हम चलेंगे अल्प विराम की तरफ। अल्प विराम जिसका कि चिन्ह ऐसा होता है, अल्प यानी थोड़ा कम। बातचीत करते या लिखते समय जब हम बीच में थोड़ा रुकते हैं तब वहाँ अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि देखिए, ऋषि, नवीन, श्रेया और हरि मेरे प्रिय मित्र हैं। यहाँ पर ऋषि, नवीन के बाद में अल्प विराम लगाया गया है क्योंकि जब हम बातचीत करते हैं या बोलते हैं या लिखते हैं, जब हम थोड़ा सा रुकते हैं वहाँ पर हम अल्प विराम लगाते हैं। दिखा दूंगा, पहले जरा कपड़ा ले आ, नीचे बिछा दूं। फिर देखिए, नहीं मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा। बच्चों, यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर अल्प विराम लगा हुआ है क्योंकि यहाँ पर हमें थोड़ा रुकना है और यहाँ हमारा वाक्य समाप्त हो गया है, इसलिए हमने यहाँ पर पूर्ण विराम लगा दिया है। ऐसा ही यहाँ पर है, यहाँ पर हमें थोड़ा सा रुकना है, इसलिए हमने यहाँ पर अल्प विराम लगाया है, लेकिन अब हमारा वाक्य समाप्त हो गया है, इसलिए हमने यहाँ पर पूर्ण विराम लगा दिया है। देखिए आगे, जब वाक्य में एक ही तरह के कई शब्द एक साथ आ जाएं, जैसे कि प्रेरणा, नितिन, अनिकेत और साहिल आपस में अच्छे मित्र हैं। एक जैसे शब्द यानी बच्चों ये सारे के सारे नाम हैं तथा ये एक जैसे शब्द हैं, ये साथ-साथ आ गए हैं, इसलिए हमने यहाँ पर अल्प विराम लगा दिया है। फिर देखिए, जहाँ दो या दो से अधिक वाक्यांश जोड़ने हो वहाँ भी अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। बच्चों, कहाँ किया जाता है? जहाँ हमें दो या दो से अधिक वाक्यांश जोड़ने हो रहे हों जोड़ रहे हो, वहाँ पर हम अल्प विराम का प्रयोग करते हैं। देखिए कैसे, एक सूखे कागज़ को हाथ से दबाकर मुट्ठी में भींचकर गोला सा बना लो। बच्चों, यहाँ पर ये दो वाक्य हैं, इनको आपस में जोड़ने के लिए हमने क्या लगाया? अल्प विराम लगाया। और जब हमारा वाक्य समाप्त हो गया तो हमने यहाँ पर पूर्ण विराम लगा दिया। फिर देखिए, जलता है ईर्ष्यालु कहीं का। बच्चों, यहाँ पर भी दो वाक्य हैं, इन दो वाक्यों को जोड़ने के लिए हमने यहाँ पर अल्प विराम लगाया है। फिर देखिए, दर्द क्या है, लड़के का बुरा हाल कर दिया। बच्चों, ये भी दो वाक्य हैं, इन दोनों वाक्यों को जोड़ने के लिए हमने यहाँ पर अल्प विराम लगाया है। देखिए, किसी को संबोधित, बच्चों ये संबोधित है, किसी को संबोधित करने के लिए हाँ नहीं में उत्तर देने के लिए भी इस चिन्ह का प्रयोग होता है। कैसे होता है देखिए, राघव अंकल ने कहा, फिर क्या लगा हुआ है? हमारा अल्प विराम लगा हुआ है। हाँ बोलो बेटा, यहाँ भी हमारा अल्प विराम लगा हुआ है। फिर देखिए, कार्तिक मुझे जरा अपनी पुस्तक दिखा दो। बच्चों, यहाँ पर हमारा अल्प विराम लगा हुआ है। फिर देखिए, नहीं मैं अपनी पुस्तक नहीं दिखा सकता। बच्चों, यहाँ पर भी हमने अल्प विराम का प्रयोग किया है। क्यों किया है? कि किसी को संबोधित करने के लिए अथवा हाँ या नहीं में उत्तर देने के लिए भी हम इस चिन्ह का प्रयोग कर सकते हैं। बच्चों, अब हम चलेंगे अर्धविराम की तरफ। अर्धविराम का जो चिन्ह होता है वह ऐसा होता है, पूर्ण विराम और अल्प विराम के बीच का चिन्ह है। हाँ बच्चों, यह पूर्ण विराम और अल्प विराम के बीच का चिन्ह कहलाता है। जब हम अपनी बातचीत के दौरान पूर्ण विराम से तो कम और अल्प विराम से थोड़ा सा ज़्यादा रुकते हैं तब हम इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं। पूर्ण विराम का प्रयोग तो हम बातचीत समाप्त होने पे करते हैं या हमारा वाक्य खत्म हो जाता है तब हम पूर्ण विराम का प्रयोग करते हैं, और अल्प विराम का प्रयोग जब हम उसे थोड़ा सा रुकना होता है तब हम अल्प विराम का प्रयोग करते हैं। और जो ये हमारा अर्ध विराम है, इस अर्ध विराम का प्रयोग हम उस समय करते हैं जहां हमें पूर्ण विराम से तो कम रुकना हो और अल्प विराम से थोड़ा सा ज़्यादा रुकना हो। देखिए उदाहरण, मुझे अभी अपना गृह कार्य पूरा करना है तभी कक्षा में अध्यापिका की डांट से बच पाऊंगा। बच्चों, ये हमारे अर्धविराम का चिन्ह है और ये हमारे पूर्ण विराम का चिन्ह है। चलते हैं अगले चिन्ह की तरफ। अगला है हमारा प्रश्न सूचक चिन्ह, जो कि आप लोगों के लिए बहुत सरल है और इसका जो चिन्ह है वह तो आपको हमेशा हर जगह, बहुत सी जगह देखने को मिलता है। कैसे मिलता है? जब आप पाठ पढ़ते हैं, पाठ के पीछे जब आपसे अभ्यास प्रश्न पूछे जाते हैं वहाँ पर हर प्रश्न के बाद आपको यही चिन्ह देखने को मिलता है और यह आपके लिए बहुत ही सरल है। देखिए, जहाँ कोई प्रश्न पूछा जाए वहाँ प्रश्न सूचक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। देखिए कैसे, तुम्हारे पिताजी कहाँ काम करते हैं। यहाँ पर पिताजी के बारे में पूछने के लिए हमने यहाँ पर प्रश्न सूचक चिन्ह लगाया है। फिर देखिए, मुंबई में तुम कहाँ रहते हो, यहाँ पर भी प्रश्न पूछा गया है, हमसे पूछा गया है कि हम मुंबई में कहाँ रहते हैं, तो इस प्रश्न के अंत में भी हमने प्रश्न सूचक चिन्ह लगाया है। फिर देखिए, क्या तुमने खाना खा लिया, यहाँ पूछा गया है, इसलिए यहाँ भी प्रश्न सूचक चिन्ह का प्रयोग होता है। चलते हैं अगले चिन्ह की तरफ। अगला है हमारा विस्मयादि सूचक चिन्ह। और बच्चों, इसका जो चिन्ह होता है वह ऐसा होता है। विस्मयादि सूचक हमारे भावों को व्यक्त करते हैं। हर्ष, शोक, घृणा, प्रेम, आश्चर्य, भय आदि भावों को प्रकट करने के लिए हम इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं। ध्यान दीजिए बच्चों, हर्ष, शोक, घृणा, प्रेम, आश्चर्य, भय आदि से संबंधित भावों को प्रकट करने के लिए हम विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। जैसे कि देखिए, शाबाश तुमने तो कमाल कर दिया, यहाँ पर लगा हुआ है विस्मय सूचक चिन्ह। फिर देखिए, हाय मेरा सारा सामान चोरी हो गया, यहाँ पर भी विस्मयादि सूचक चिन्ह लगाया गया है। चलते हैं आगे, देखिए उद्धरण चिन्ह। बच्चों, ये बहुत ही सरल है और आप इस चिन्ह का प्रयोग करने में बहुत अधिक गलती करते हैं और इसमें आपको थोड़ी परेशानी भी होती है, क्योंकि कई बार तो आप ये वाला चिन्ह लगा देते हैं और कई बार ये वाला चिन्ह लगा देते हैं, आपको समझ नहीं आता है। लेकिन आज आप इसको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। अब हम समझते हैं सबसे पहले उद्धरण चिन्ह के बारे में। उद्धरण अर्थात उदाहरण। जब लेख अथवा वाक्यों में किसी महान अथवा प्रसिद्ध व्यक्ति का कोई कथन ज्यों की त्यों दिया जाता है या किसी पुस्तक, व्यक्ति का उपनाम, शीर्षक आदि दिए जाते हैं, तब वहाँ उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। हाँ बच्चों, उद्धरण चिन्ह का प्रयोग हम कहाँ करते हैं? जहाँ हमें किसी का वाक्य ज्यों की त्यों प्रस्तुत करना होता है वहाँ हम उद्धरण चिन्ह लगाते हैं। और जहाँ किसी पुस्तक, किसी व्यक्ति का उपनाम, शीर्षक आदि दिए जाते हैं वहाँ हम उद्धरण चिन्ह का प्रयोग करते हैं। और जो ये उद्धरण चिन्ह है वो दो प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से? पहला तो कहलाता है इकरा उद्धरण चिन्ह और दूसरा कहलाता है दोहरा उद्धरण चिन्ह। अब हम सबसे पहले इकरा उद्धरण चिन्ह के बारे में पढ़ेंगे कि इसे हम कहाँ-कहाँ लगाते हैं। देखिए, इकहरा उद्धरण चिन्ह, इस चिन्ह का प्रयोग किसी पुस्तक के नाम, शीर्षक अथवा व्यक्ति के उपनाम, पदवी आदि के साथ किया जाता है। बच्चों, यह हमें हमेशा ध्यान में रखना है कि इकहरा उद्धरण चिन्ह का जब हम प्रयोग कर रहे हों, कहाँ कर रहे हों, जहाँ कहीं पुस्तक का नाम हो, शीर्षक हो, व्यक्ति का उपनाम हो या पदवी हो, वहाँ पर हम इकहरा उद्धरण चिन्ह लगाते हैं। देखिए, रामधारी सिंह दिनकर, यहाँ पर एक कवि का नाम है। कवि का जो नाम है वह तो रामधारी सिंह है, लेकिन इनका जो उपनाम है वह दिनकर है। इस दिनकर शब्द को लिखने के लिए हमने इकहरा उद्धरण चिन्ह लगाया है। फिर देखिए, महात्मा गांधी अर्थात बापू, यहाँ पर महात्मा गांधी का नाम उपनाम बापू है। इस उपनाम को लिखने के लिए हमने इकहरा उद्धरण चिन्ह लगाया है। फिर देखिए, एक विशेष पुस्तक महाकाव्य लिखने के लिए भी हमने इकहरा उद्धरण चिन्ह लगाया है। अब हम चलते हैं दोहरा उद्धरण चिन्ह की तरफ। देखिए क्या है, इस उद्धरण चिन्ह का प्रयोग अधिकांशतः प्रसिद्ध कथन, कहावत, संवाद आदि को स्पष्ट करने के लिए किया जाता है। कैसे किया जाता है देखिए, नेताजी ने कहा था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। बच्चों, यहाँ पर नेताजी का जो कथन है वो ज्यों की त्यों प्रस्तुत किया गया है और ज्यों की त्यों प्रस्तुत करने के लिए हम दोहरा उद्धरण चिन्ह का प्रयोग करते हैं। फिर देखिए, गांधी जी ने कहा, क्या कहा, जरूर मैं ऐसा कोई भी काम करने को तैयार हूँ जो मेरी सामर्थ्य से बाहर ना हो। बच्चों, यहाँ पर भी गांधी जी के कथन को ज्यों की त्यों प्रस्तुत किया गया है, इसलिए यहाँ पर दोहरा उद्धरण चिन्ह लगाया गया है। चलते हैं अब आगे। देखिए, योजक चिन्ह, इस चिन्ह का प्रयोग हमें दो एक जैसे शब्दों, विपरीतार्थक शब्दों और आपस में तुलना करने के लिए किया जाता है। देखिए, अनिकेत बिल्कुल अपने पिता सा दिखता है, यहाँ पर योजक चिन्ह का प्रयोग किया गया है। पशु पक्षियों पर आधारित कहानी लिखिए, यहाँ पर पशु पक्षी एक दूसरे के विपरीत शब्द हैं, इसलिए यहाँ पर योजक चिन्ह लगाया गया है। अब हम चलते हैं अगले चिन्ह की तरफ। अगला है हमारा निर्देशक चिन्ह। देखिए, किसी बात का निर्देश देने के लिए अथवा कोई उदाहरण, वितरण या कथन स्पष्ट करने के लिए हम निर्देशक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। देखिए, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर अनुच्छेद लिखिए। बच्चों, यहाँ पर निर्देशक चिन्ह लगाया गया है क्योंकि निर्देश दिया गया है हमें कि हमें इस इन दोनों में से किसी एक विषय पर अनुच्छेद लिखना है। फिर देखिए संधि विच्छेद कीजिए, विद्यालय और महाकाल। यहाँ पर निर्देशक चिन्ह लगाया गया है। क्यों लगाया गया है? क्योंकि हमें निर्देश दिया गया है। किस बात का निर्देश दिया है? संधि विच्छेद करने का। और संधि और विच्छेद दोनों एक दूसरे के विपरीत शब्द हैं, इसलिए यहाँ पर ये जो चिन्ह लगा हुआ है वह हमारा योजक चिन्ह है। चलते हैं अगले चिन्ह की तरफ। अगला है हमारा लाघव चिन्ह। जहाँ पर शब्दों को पूरा ना लिखकर छोटा करके लिखते हैं वहाँ लाघव चिन्ह लगाया जाता है। बच्चों कहाँ लाघव चिन्ह लगाते हैं? जहाँ हमें शब्दों को पूरा ना लिखना हो वहाँ हम शब्दों को छोटा करने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं। इस चिन्ह को अंग्रेजी में साइन ऑफ एब्रेशन कहा जाता है। जैसे कि आप देखिए, कृपया प्रश्न उल्टे। अगर आपने परीक्षा के प्रश्न पत्र देखे हो तो आपने ध्यान दिया होगा, वहाँ पर पीछे की तरफ भी क्वेश्चन आंसर होते हैं, पीछे की तरफ भी प्रश्न उत्तर होते हैं। तो जो हमारा पेपर होता है उसमें नीचे ही नीचे कोने में लिखा हुआ होता है क्री प्री उ, यानी कृपया प्रश्न उल्टे। फिर देखिए डॉक्टर, डॉक्टर को हम बहुत जगह पूरा नहीं लिखते हैं, वहाँ भी हम इस लाघव चिन्ह लगाकर इसे छोटा करके लिख देते हैं। प्रोफेसर को इस तरह से लिखा जाता है और पंडित को इस तरह से लिखा जाता है। बच्चों अब हम इन चिन्हों के बारे में दोहरान करेंगे। आओ दोहराए में। विराम का अर्थ होता है विश्राम अथवा रुकना। भाषा को लिखते समय रुक, रुकने की प्रक्रिया को स्पष्ट करने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है उन्हें हम विराम चिन्ह कहते हैं। भाषा में अनेक प्रकार के विराम चिन्ह हैं जिनमें से हमने जाना। अब हम देखेंगे कि हमने किन किन चिन्हों के बारे में जाना। देखिए सबसे पहला पूर्ण विराम जो कि एक खड़ी पाई के जैसा होता है, अल्प विराम, अर्ध विराम, प्रश्न सूचक, विस्मयादि सूचक, उद्धरण चिन्ह, जिसमें कि ये तो हमारा इखरा उद्धरण चिन्ह है और यह हमारा दोहरा उद्धरण चिन्ह है। फिर देखिए योजक चिन्ह, फिर देखिए निर्देशक चिन्ह और लाघव चिन्ह। बच्चों आज आपने मेरे साथ विराम चिन्हों के बारे में जाना, यह जाना कि हम विराम चिन्हों का प्रयोग क्यों करते हैं और विराम चिन्हों के कौन-कौन से विराम चिन्ह हम हिंदी भाषा में प्रयोग करते हैं, उन सभी के बारे में आपने जाना। अब आप विराम चिन्हों के प्रयोग में बिल्कुल भी अशुद्धि नहीं करेंगे। धन्यवाद बच्चों।